हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे पंच के बारे में डिस्कस करेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न बनते हैं, इसीलिए ये जो पंच वाला जो टॉपिक है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप इसे अच्छे से देखें और समझें। ओके फ्रेंड्स, तो आइए अब डिस्कस करते हैं। तो पहले हम ये देखते हैं कि ये जो पंच जो होता है वो दिखता कैसा है। तो इस वाले फिगर में आप देख सकते हैं कि जो पंच है कुछ ऐसा दिखता है। अब आइए हम ये इसके जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी के बारे में डिस्कस करते हैं। तो मार्किंग को स्थायी बनाने के लिए जिस टूल का प्रयोग किया जाता है उसे पंच कहते हैं। यानी कि जो पंच जो है, जैसे कोई भी अगर जॉब है, इस पर कोई अगर निशान लगाना है, यानी कोई भी मार्क करना है, अस्थायी मार्क, तो वो निशान लगाने के लिए हम पंच का उपयोग करते हैं। अगला है, ड्रिलिंग से पहले पंच करना अति आवश्यक होता है। यानी कि अगर हम ड्रिलिंग कर रहे हैं तो उससे पहले जो पंचिंग जो क्रिया है, यानी कि जो मार्किंग का जो है क्रिया, उसे करना अति आवश्यक होता है, यानी कि ड्रिलिंग से पहले। अगला है, इसकी बॉडी यानी कि जो पंच जो होता है इसकी बॉडी अष्टभुज आकार की होती है और इसको बेलनाकार बनाकर नर्लिंग कर दिया जाता है। अगला है, यह प्रायः हाई कार्बन स्टील के बनाए जाते हैं। ये तो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कौन सा टूल किस मटेरियल का बना हुआ होता है वो तो एग्जाम में पूछा ही जाता है, इसलिए ये जो पॉइंट है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो पंच जो होता है वो किस मटेरियल का बना हुआ होता है, तो वो हाई कार्बन स्टील का बना हुआ होता है और इसके पॉइंट को हार्ड व टेम्पर कर दिया जाता है। अगला है, इसका प्रयोग टेपर पिन या डॉवेल पिन अथवा क्वार्टर पिन को छेदों से निकालने के लिए किया जाता है। किसका? तो पंच का। अगला है, पंच के पॉइंट की जो हार्डनेस जो होती है वो 55 से 59 HRC होती है। अब हम डिस्कस करेंगे Dot_punch के बारे में डिस्कस करेंगे, और ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका एंगल जो है Dot_punch का ये एग्जाम में पूछा जाता है और बहुत बार पूछा भी गया हुआ है। तो अब देखते हैं कि जो Dot_punch जो होता है वो कैसा दिखता है। तो इस वाले फिगर में आप देख सकते हैं कि जो Dot_punch है कुछ ऐसा दिखता है। अब आइए Dot_punch के बारे में डिस्कस करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को। तो इस प्रकार के पंच के जो पॉइंट को 60 डिग्री के कोण में ग्राइंड करके बनाया जाता है। यानी कि जो Dot_punch होता है, एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ से, तो पूछा जाता है कि Dot_punch का जो एंगल होता है वो कितना डिग्री होता है, कितने डिग्री का, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 60 डिग्री का, यानी कि जो Dot_punch होता है वो 60 डिग्री का होता है।
अगला है इसका प्रयोग मार्किंग के पश्चात लाइनों पर डॉट निशान लगाकर उन्हें स्थायी करने के लिए किया जाता है। तो I hope ये आपको Dot_punch समझ में आ गया होगा। अब अगला डिस्कस कर लेते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे Center_punch के बारे में डिस्कस करेंगे। और ये वाला जो पंच है ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पंच से भी प्रश्न बनते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो पहले ये देख लेते हैं कि ये जो Center_punch है कैसा दिखता है। तो इस वाले फिगर में आप देख सकते हैं कि जो Center_punch है कुछ ऐसा दिखता है। अब आइए इसके बारे में जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यह उच्च कार्बन इस्पात यानी कि हाई कार्बन स्टील का बना हुआ होता है। कौन? तो Center_punch. एक तो ये पूछा जाता है कि जो Center_punch है वो किस मटेरियल का या फिर किस चीज़ का बना हुआ होता है, तो वो उच्च कार्बन इस्पात का बना हुआ होता है। अगला है केंद्र पंच यानी कि Center_punch का जो कोण होता है वो सामान्यतः 60 डिग्री से 90 डिग्री तक होता है। अगला है इसके पॉइंट को 90 डिग्री पर ग्राइंड करके बनाया जाता है। अगला है इसका यानी कि जो Center_punch है उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो इसका मुख्य प्रयोग ड्रिल होल करने के लिए तथा सेंटर पॉइंट की पंचिंग करने के लिए किया जाता है। यानी कि जो Center_punch जो होता है उसका प्रयोग कहाँ कहाँ किया जाता है, तो ड्रिल होल करने के लिए किया जाता है तथा सेंटर पॉइंट की पंचिंग करने के लिए किया जाता है। अगला है केंद्र पंच का प्रयोग यानी कि Center_punch का प्रयोग छिद्रों का स्थान निर्धारण तथा चिन्ह के लिए करते हैं। तो I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। अब हम डिस्कस करेंगे Prick_punch के बारे में डिस्कस करेंगे और ये भी जो है Prick_punch ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अब देख लेते हैं कि जो Prick_punch होता है वो कैसा दिखता है। तो इस वाले फिगर में आप देख सकते हैं कि जो फिगर जो दिया गया है ये Prick_punch का फिगर दिया गया है। अब आइए इसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स है। तो इसके पॉइंट को 30 डिग्री के कोण में ग्राइंड करके बनाया जाता है। यानी कि यहाँ से प्रश्न ऐसे पूछा जाता है कि जो Prick_punch जो है उसका जो पॉइंट एंगल होता है वो कितना होता है, तो वो 30 डिग्री होता है। अगला है Prick_punch, जिसको कि वेधी पंच भी कहते हैं। तो Prick_punch या वेधी पंच का जो कोण होता है वो 30 डिग्री का होता है। अगला, इसका प्रयोग प्रायः नर्म धातु के जॉब पर की हुई मार्किंग की लाइनों को डॉट लगाकर स्थायी करने के लिए किया जाता है, जैसे तांबा, पीतल, एल्यूमिनियम इत्यादि। अगला है Prick_punch का उपयोग सीट मेटल शॉप में होता है।
अगला है, Prick_punch का उपयोग छोटे चिन्ह बनाने में किया जाता है। तो यहाँ से ऐसे भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो Prick_punch है उसका उपयोग कहाँ पर होता है, तो छोटे निशान या फिर चिन्ह लगाने के लिए इसका उपयोग होता है। अब हम डिस्कस करेंगे Automatic_punch के बारे में डिस्कस करेंगे, और ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी कि इस वीडियो में जितने भी सारे पंच लिए गए हैं ये सभी इंपॉर्टेंट हैं, जहाँ से प्रश्न बार बार रिपीट होता है, ये वैसा टॉपिक है। ओके फ्रेंड्स, तो जो ऑटोमेटिक जो पंच है वो कैसा दिखता है, तो इस वाले फिगर में आप देख सकते हैं कुछ ऐसा दिखता है। अब आइए इसके बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो यह स्प्रिंग की सहायता से कार्य करता है, यानी कि ये भी पूछा जा सकता है प्रश्न में कि कौन सा ऐसा पंच है जो स्प्रिंग की सहायता से कार्य करता है। तो कौन सा पंच है, तो ऑटोमेटिक जो पंच है वो स्प्रिंग की सहायता से कार्य करता है। अगला है, इसका पॉइंट कार्य के अनुसार 90 डिग्री या 60 डिग्री के कोण में हो सकता है। अगला है, यह एक आधुनिक पंच है जिसका प्रयोग करते समय मार्किंग हैमर से चोट लगाने की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि उसमें स्प्रिंग लगा हुआ होता है। अगला है, खोखले पंच का प्रयोग पतले धात्विक फलक के सीटों में छिद्र लगाने के लिए किया जाता है, यानी कि हॉलो पंच का उपयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये छोटा सा जो टॉपिक है ये आपको कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई भी नोटिफिकेशन हो उसका मैसेज आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और फ्रेंड्स, अगर आपको किसी भी वीडियो का pdf अगर चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक जो है वो आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, और मैंने एग्जाम ओरिएंटेड वीडियोस बना रखा है जो कि खजाना वीडियो के नाम से है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, क्योंकि ये हर एग्जाम में यहाँ से 5 से 6 नंबर तो पूछे ही जा रहे हैं, इससे ज़्यादा भी प्रश्न पूछा जा सकता है, इसलिए इस वाले वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें, और ये सभी ट्रेडों के लिए है। Okay friends, thanks for watching.